गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary शुरू करते हैं। वोकैबुलरी की पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur, तो आपको इस वोकैबुलरी का पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं वोकैबुलरी। आज की वोकैबुलरी का पहला वर्ड है डिलेमा। डिलेमा यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इस, इसका मतलब होता है किसी बात के बारे में या किसी स्थिति के बारे में दुविधा में होना या असमंजस में होना, उसको बोला जाता है डिलेमा। अगला शब्द है सेल्वेजिंग। सेल्वेजिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी को मदद देना, उसको प्रॉब्लम से बाहर निकालना, उबारना या उसका बचाव करना, उसको बोला जाता है सेल्वेजिंग। अगला शब्द है स्क्यूड। स्क्यूड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है कोई सूचना जो सही ना हो, किसी व्यक्ति के प्रभावित होने के कारण या फिर तथ्यों के अभाव में, या तो हमें उस, उस, उस बारे में पूरी तरह से तथ्य मालूम ना है, न, ना हो, या फिर वो किसी, वो बात किसी व्यक्ति से प्रभावित हो तो इसके कारण वो सूचना सही ना हो, उसको बोला जाता है स्क्यूड। अगला शब्द है, अगला शब्द है डिसर्नेबल। डिसर्नेबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई चीज या स्थिति जो समझने योग्य हो, बिल्कुल साफ तौर पे हम समझ सकें उसको, उसको हम बोल सकते हैं प्रत्यक्ष या साफ होना, उसको बोला जाता है डिसर्नेबल। अगला शब्द है एम्पावरिशिंग। एम्पावरिशिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी चीज को शक्तिहीन कर देना, उसको कमजोर बना देना या निर्बल बना देना, उसको बोला जाता है एम्पावरिशिंग। अगला शब्द है वेटेड। वेटेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी स्थिति के बारे में भली प्रकार से जांच पड़ताल कर लेना, हम बोल सकते हैं उसका निरीक्षण करना, उसको बोला जाएगा वेटेड। अगला शब्द है फिएट। फिएट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है कोई भी आधिकारिक आज्ञा या आधिकारिक आदेश होना, उसको बोला जाता है फिएट। अगला शब्द है वल्नरेबल। वल्नरेबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई चीज, ऐसी कोई स्थिति जिसे आसानी से शारीरिक या मानसिक रूप से आघात पहुंचाया जा सके, उसको हम बोल सकते हैं दुर्बल, नाजुक, कमजोर या फिर अति संवेदनशील, उसको बोला जाएगा वल्नरेबल। अगला शब्द है कंटेनमेंट। कंटेनमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है कोई भी स्थिति या किसी भी काम को नियंत्रण में रखना, उसको काबू में रखना, उसको बोला जाएगा कंटेनमेंट। अगला शब्द है डिसरप्शन। डिसरप्शन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी काम में बाधा उत्पन्न करना, रुकावट पैदा करना या फिर व्यवधान उत्पन्न करना, उसको बोला जाएगा डिसरप्शन। अगला शब्द है लिंचिंग। लिंचिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है लोगों की भीड़ के द्वारा तथा कथित, कथित जो अपराधी है उसको गैर कानूनी तरीके से मार डालना, उसको बोला जाएगा लिंचिंग। अगला शब्द है आर्बिट्रेरी। आर्बिट्रेरी यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है मनमाने एवं उचित ढंग से कोई भी काम करना अपनी मर्जी से, मनमाने ढंग से या अनुचित रूप से, जिसमें कि जो भी का, जो ऐसा कोई काम जो कि नियमों पे, नियमों पे आधारित ना हो, उसको बोला जाएगा आर्बिट्रेरी। अगला शब्द है एनेक्डोटल। एनेक्डोटल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई बात जो सुनी सुनाई बात पर, किस्से कहानियों पर आधारित हो और वो गलत भी हो सकती है, उसको बोला जाता है एनेक्डोटल। अगला शब्द है डिसमिनेशन। डिसमिनेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी विषय के बारे में गहन चर्चा करना, उसके बारे में विचार विमर्श करना, विवेकपूर्ण तरीके से विचार विमर्श करना, उसको बोला जाता है डिसमिनेशन। अगला शब्द है कॉन्स्पिरेसी। कॉन्स्पिरेसी यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी के खिलाफ साजिश या षड्यंत्र रचना, उसको बोला जाता है कॉन्स्पिरेसी। अगला शब्द है डायट्राइब। डायट्राइब यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी की निंदा करना या किसी के खिलाफ उग्र या कठोर भाषण देना, कटु शब्दों का यूज करना, उसको बोला जाता है डायट्राइब। अगला शब्द है अबोमिनेशन। अबोमिनेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई बात जो स्वीकार करने योग्य ना हो, हम बोल सकते हैं वो बात द्वेषपूर्ण हो, घृणित हो या नफरत पैदा करने वाली हो, उसको बोला जाता है अबोमिनेशन। अगला शब्द है रेसिप्रोकेटेड। रेसिप्रोकेटेड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है एक दूसरे के प्रति समान आचरण करना या फिर समान भाव रखना, उसको बोला जाता है रेसिप्रोकेटेड। अगला शब्द है vocabulary का बोर्ड्स। बोर्ड्स यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है भविष्य, भविष्यवाणी करना, भविष्य के बारे में अच्छा या कुछ बुरा शकुन बताना, उसको बोला जाता है बोर्ड्स। और आज के vocabulary का अंतिम शब्द है स्ट्रिंजेंट। स्ट्रिंजेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसा कोई नियम या कानून जो बहुत ज्यादा कठोर हो, बहुत ज्यादा सख्त हो, उसको बोला जाता है स्ट्रिंजेंट। तो ये आज के vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, वीडियो से कुछ आपने सीखा हो, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज की vocabulary इतनी ही थी। Thank you, thanks for watching.